हाय बच्चा लोग, कैसे हो? देखो, आज हम सॉल्व करने जा रहे हैं एक्सरसाइज 8.3 का क्वेश्चन नंबर थ्री का फ़र्स्ट पार्ट। क्या कहता है? ऑप्शन वाला क्वेश्चन है, करेक्ट ऑप्शन चुनना है और जस्टिफाई करना है कि क्यों हमने वो चुना, मतलब सॉल्व करके दिखा देना है यार, सिंपल और कुछ नहीं। देखो क्वेश्चन है nine sec square A minus nine tan square A. चलो सॉल्व करते हैं। देखो दोनों से नाइन कॉमन आ रहा है, लिख लिया यहाँ पे sec square A minus tan square A. देखो तो आपके बगल में जो मैंने फॉर्मूला का चार्ट लगा रखा है, इसमें कोई ऐसा फॉर्मूला है जहाँ पर टेन स्क्वायर और सेक स्क्वायर साथ में आते हो? ध्यान से देखो तो इस फॉर्मूले को जहाँ मैं जहाँ मैं ब्लू अंडरलाइन कर रहा हूँ, देखो तो इस ब्लू बॉक्स के अंदर जो फॉर्मूला बंद है उसमें है कुछ टेन स्क्वायर है और सेक स्क्वायर है दोनों। बस उस फॉर्मूला को यहाँ पे लिख लो कि one plus tan square A या फिर थीटा इज इक्वल टू होता है सेक स्क्वायर थीटा, ठीक है। क्या करो, आपको वन यहाँ पर अकेला छोड़ो, टेन को उधर लेके जाओ, क्या हो जाएगा ये sec square theta minus tan square theta. यही तो आपको चाहिए ना कि sec square minus tan square. देखो यहाँ पे है sec square minus tan square, या थीटा यहाँ ए है, उससे फर्क नहीं पड़ता, दोनों मिलके कितना है वन के बराबर है ना। यानी sec square minus tan square को आप लिख सकते हो नाइन इंटू वन, तो नाइन इंटू वन कितना हो जाएगा नाइन। इस हिसाब से देखो आपका नाइन ऑप्शन किसमें है, बी ऑप्शन में। इस हिसाब से आपका B is the correct answer. बस ये क्वेश्चन यहीं पे फिनिश होता है, मिलता है नेक्स्ट क्वेश्चन में। कोई भी डाउट लगे कमेंट में पूछिएगा। Till then take care, bye bye.